दोस्तों, आज हम सीखेंगे Whatsapp web kya hai, Whatsapp web को use kaise karte hain, Whatsapp web से होता क्या है, ये सारी डिटेल्स आपको इस video में मिल जाएगी। अगर आप अपने फ़ोन में Whatsapp web को ओपन करना चाहते हैं तो आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है और गूगल में आपको सर्च करना है Whatsapp web. जैसे आप सर्च करेंगे तो पहले नंबर पर जो वेबसाइट आपको मिलेगी इसी वेबसाइट को ओपन करना है। इसके बाद इस तरह से पेज दिखाई देगा Whatsapp web का। आपको इसे डेस्कटॉप साइट पर ओपन करना है। इसके लिए ऊपर में आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर नीचे में आपको एक ऑप्शन मिलेगा डेस्कटॉप साइट। यहाँ पर एक बॉक्स बना हुआ है, यहाँ पर आपको टिक करना है। टिक करने के बाद दोस्तों Whatsapp web कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपको एक क्यूआर कोड दिखाई देगा और यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन भी दिखाई देगा लिंक विथ फोन नंबर। अब इन दोनों ही ऑप्शन का क्या यूज है वो मैं आपको बता देता हूं। Whatsapp web में दोस्तों क्यूआर कोड को स्कैन करके आप एक व्हाट्सएप को दो फोन में यूज कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर आपका ये मेन फोन है और ये है आपका दूसरा फोन, तो पहले फोन के व्हाट्सएप को आप दूसरे फोन में यूज कर सकते हैं क्यूआर कोड को स्कैन करके। लेकिन दूसरा फोन आपके पास होना जरूरी है तो ही आप क्यूआर कोड को स्कैन कर पाएंगे। लेकिन मान लीजिए दूसरा फोन आपसे दूर है, आप क्यूआर कोड को स्कैन नहीं कर सकते, तो ऐसे में दोस्तों Whatsapp web के अंदर एक न्यू अपडेट आया है link with phone number. Link with phone number की मदद से भी दोस्तों आप एक व्हाट्सएप को दो फोन में use कर सकते हैं Whatsapp web की मदद से। तो लिंक विथ फोन नंबर से किस तरह से हम हमें एक व्हाट्सएप को दो फोन में चलाना है, इस टॉपिक पर मैंने पहले से video बनाया है फुल डिटेल्स में। उस video का लिंक आपको ऊपर आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिलहाल हम यहां पर सीख लेते हैं क्यूआर कोड को स्कैन करके एक व्हाट्सएप को दो फोन में कैसे use karte hain, Whatsapp web को कैसे चलाते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपका जो पहला फोन है उसके अंदर ऊपर में आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। यहां पर आपको लिंकेड डिवाइसेस पर क्लिक करना है। अब यहां पर आपको ऑप्शन मिलेगा लिंकेड डिवाइस, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहां पर आपको फिंगरप्रिंट को वेरीफाई कर लेना है या पासवर्ड डाल देना है तो स्कैनर ओपन हो जाएगा। अब इस स्कैनर से इस क्यूआर कोड को आपको स्कैन करना है कुछ इस तरह से। यहां पर मैं स्कैन कर लेता हूं। अब ये स्कैन हो गया। जैसे ये स्कैन हो जाएगा तो आपके दूसरे फोन में आपका पहले फोन का जो व्हाट्सएप है वो लॉगिन हो जाएगा। जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं, अगर आपके व्हाट्सएप में बहुत ज्यादा डेटा है तो यहां पर टाइम लगेगा और कम है तो ये फौरन लॉगिन हो जाएगा। अब यहां पर मैं स्क्रीन को जूम करता हूं, जूम कर लेता हूं, स्क्रीन को मैंने जूम किया। अब यहां से मैं बैक आता हूं तो आप देखेंगे एक व्हाट्सएप दो फोन में चल रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं Whatsapp web की मदद से। अब यहां से आप स्टेटस वगैरह भी देख सकते हैं। यहां पर दोस्तों अगर आपके मेन व्हाट्सएप पर कोई मैसेज आएगा तो वो मैसेज आपको Whatsapp web में भी दिखाई देगा आपके दूसरे फोन में। यहां पर मैं आपको लाइव दिखा देता हूं, आप देख लीजिए आलिया की चैट है, आप देख सकते हैं आलिया की चैट सेम यहाँ पर दिखाई दे रही है। ठीक है, अब मैं यहाँ पर किसी को मैसेज करता हूँ, कोई इमोजी मैं यहाँ पर शेयर कर देता हूँ, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मैसेज मैंने यहाँ पर सेंड किया तो आप देखेंगे यहाँ पर भी मैसेज दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से अगर आप किसी को मैसेज सेंड करेंगे अपने पहले फोन से तो दूसरे फोन में Whatsapp web में भी दिखाई देगा। अगर आपको कोई मैसेज रिसीव होगा तो वो मैसेज दोस्तों Whatsapp web के अंदर व्हाट्सएप में आपको दिखाई देगा, जैसे कि यहाँ पर मैंने आपको लाइव दिखा दिया। इस तरह से दोस्तों आप Whatsapp web को यूज कर सकते हैं, एक व्हाट्सएप दो फोन में आप चला सकते हैं। इसे अगर आपको बंद करना है तो यहां पर आपको प्लस के बटन पर क्लिक करके दूसरा टैब ओपन कर लेना है, ये बंद हो जाएगा। इस तरह से अगर आपको दूसरे फोन में व्हाट्सएप को यूज करना है तो क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है, यहां पर आपको आ जाना है Whatsapp web में, आपको Whatsapp web यहां पर मिल जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं अगर आपको Whatsapp web को बंद करना है तो किस तरह से करेंगे, तो ये काम आप दोनों ही फोन से कर सकते हैं। अगर आप Whatsapp web से करना चाहते हैं तो यहां पर आपको थ्री डॉट मिलेंगे, थ्री डॉट पर क्लिक करना है, लॉगआउट पर क्लिक करेंगे तो Whatsapp web से व्हाट्सएप बंद हो जाएगा, लॉगआउट हो जाएगा। इसके बाद आप पहले फोन के व्हाट्सएप को दूसरे फोन में एक्सेस नहीं कर पाएंगे, यूज नहीं कर पाएंगे। और यही काम आपको अगर अपने मेन व्हाट्सएप से करना है, पहले फोन से करना है, तो आपको यहाँ पर ऊपर में थ्री डॉट पर क्लिक करना है, लिंक के डिवाइसेस में आना है। अब यहाँ पर आप नीचे में देखेंगे गूगल क्रोम यहाँ पर लिखा हुआ है, नीचे एक्टिव है, यानी कि मेरा व्हाट्सएप जो है दूसरे फोन में भी चल रहा है। तो अगर आपको इसे बंद करना है Whatsapp web से तो आपको यहाँ पर गूगल क्रोम पर क्लिक करना है, तो यहाँ पर आपको लॉगआउट का ऑप्शन मिल जाएगा, लोकेशन भी आपको पता चल जाएगी आपका व्हाट्सएप कौन सी सिटी में एक्टिव है। अब यहाँ पर लॉगआउट पर क्लिक करना है, जैसे मैंने लॉगआउट किया तो आप देखेंगे दूसरे फोन से यहाँ पर ये लॉगआउट हो गया, व्हाट्सएप बंद हो गया Whatsapp web से, जैसे कि आप देख सकते हैं। अगर हमें दोबारा व्हाट्सएप को यूज़ करना है तो क्यूआर कोड को स्कैन करना होगा। तो इस तरह से दोस्तों आप Whatsapp web को यूज़ कर सकते हैं। अगर आप क्यूआर कोड को स्कैन नहीं कर सकते तो आप लिंक विथ फोन नंबर की मदद से भी दोस्तों एक व्हाट्सएप को दो फोन में चला सकते हैं। यहाँ पर फुल डिटेल्स में video आपको मिल जाएगा। अगर आपको video अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, video को लाइक कर देना, शेयर भी कर देना।